हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। तो देखिए, आज हम लोग जा रहे हैं Dol Ashram घूमने के लिए अपनी फैमिली के साथ शाम के टाइम में। Uttarakhand के Almora ज़िले के कनरा डोल गांव में स्थित घने हिमालयी जंगलों के बीच में स्थित ये आश्रम है। योग और ध्यान के लिए इसे बनाया गया है। परम पूज्य तपस्वी बाबा कल्याण दास जी द्वारा स्थापित वैदिक ज्ञान, योग, ध्यान, आयुर्वेद और ज्योतिष के लिए एक आध्यात्मिक ज्ञान केंद्र ये है। और हम यहाँ अंदर आश्रम में प्रवेश कर चुके हैं। तो देखिए, काफ़ी लोग, काफ़ी दूर दूर से पर्यटक यहाँ पर बाबा कल्याण दास जी महाराज से आशीर्वाद लेने एवं यहाँ आश्रम में दर्शन करने, देखने के लिए काफ़ी दूर दूर से यहाँ पर्यटक आते हैं। और यहाँ पर गरीब बच्चों के लिए एक संस्कृत गुरुकुल संचालित किया गया है। तो देखिए, दुनिया के सबसे बड़े श्रीयंत्र का घर एक आध्यात्मिक ब्रह्मांडीय ऊर्जा केंद्र स्थापित यहाँ पर। काफ़ी अच्छा यहाँ पर जाकर देखने को मिला। तो उसके बाद हमने बाबा श्री कल्याण दास जी महाराज जी से भेंट की एवं उनके श्री चरणों में आशीर्वाद प्राप्त किया। श्री परम योगी कल्याण दास जी का जन्म Uttarakhand के Almora क्षेत्र के एक छोटे से गांव से हुआ था। बारह वर्ष की आयु में उन्होंने गुरु परमहंस बाबा स्वरूपदास जी के मार्गदर्शन में अपनी आध्यात्मिक यात्रा शुरू की। उन्होंने हिमालय और उड़ीसा में ध्यान और योग का अभ्यास करते हुए कई वर्ष बिताए। 1978 में उन्होंने अमरकंठ में भी कल्याण सेवा आश्रम की स्थापना की थी। आश्रम की स्थापना लोगों के आध्यात्मिक जीवन को शिक्षित करने और उत्थान करने के लक्ष्य के साथ की गई थी। आश्रम कल्याण दास जी बाबा जी की वैदिक पौराणिक कथाओं और सनातन परंपरा की शिक्षाओं पर आधारित है। आश्रम प्रकृति के बीच में स्थित है, जिसे एक महान शिक्षक और संतुलन की कला का स्वामी माना जाता है। यहाँ पर काफ़ी अच्छा हरी भरी पेड़ और इनके बीच में ये प्यारा सा सुंदर आश्रम काफ़ी चीज़ की यहाँ पर सुविधाएँ प्राप्त होती हैं। यहाँ जाकर एक अलग ही सुकून प्राप्त होता है। ये है बाहर से श्री यंत्र का नज़ारा और ये पूरे आश्रम का व्यू आप देख सकते हो। हरे भरे पेड़ पौधे यहाँ पर और काफ़ी पर्यटक यहाँ पर घूमने के लिए आए रहते हैं। काफ़ी भीड़ होती है इस आश्रम में देखने के लिए। लोग बाहर बाहर से अपनी छुट्टियाँ लेकर यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर शिवलिंग स्थापित। तो कोई अगर इच्छुक यहाँ पर आकर भक्तजन पूजा भी कर सकते हैं। और ये श्री कल्याणी वेद वेदांग संस्कृत विद्यापीठम के नाम से यहाँ पर एक गुरुकुल संचालित किया हुआ है, जहाँ पर गरीब और मेधावी बच्चों को उचित शिक्षा प्रदान की जाती है। और ये देखिए हरे भरे पेड़, फूलों के पेड़, फलों के पेड़, अकेसिया के पेड़, काफ़ी चीज़ आपको यहाँ पर एक खासियत इस आश्रम की कि पेड़ों पर यहाँ पर कोई नुकसान नहीं किया हुआ है। काफ़ी पेड़ों की छटनी करके और काफ़ी और भी नए नए पेड़ उगाए गए हैं, क्योंकि अधिकतर लोग ऐसी चीज़ें बनाने के लिए काफ़ी पेड़ों का नुकसान होता है, लेकिन यहाँ पर है सब। ये हम छोटे से गांव चखुटिया से अपने घर की ओर अब वापसी कर रहे हैं। यहाँ पर थाना लमगड़ा और यहाँ से हम सीधे नीचे अपने गांव की तरफ को मुड़ चुके हैं। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हरे भरे पौधे। तो देखिए यहाँ से हम निकल चुके हैं अपने घर की तरफ और काफ़ी सुंदर सुंदर पेड़ फूल यहाँ पर देखने को मिलते हैं। काफ़ी अच्छा है गांव में कि यहाँ कभी भी पेड़ों को नुकसान नहीं पहुँचाया जाता है और हमेशा पहाड़ हरी भरी वादियों से घिरा हुआ होता है। देखिए कितने सुंदर सुंदर फूल लगाए हुए हैं और हरी भरी घास। तो ये देखिए काफ़ी पर्यटक लोग Dol Ashram में घूमते हुए। तो पहाड़ों में आप जब लोग भी आए तो कुछ टाइम रह के जाएं यहाँ से। तो ये देखिए तो हम चल दिए हैं अपने घर की तरफ। ये देखिए हर जगह पर आपको जंगल ही जंगल दिखाई दे रहा है, काफ़ी पेड़ दिखाई दे रहे हैं जो हमें ऑक्सीजन देते हैं, क्योंकि इनको कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, ये हमारे लिए ही उपयोगी होते हैं। ये देखिए, ये देखिए काफ़ी घना जंगल यहाँ पर, बहुत अच्छा यहाँ पर जाके लगता है। सो देखिए।